हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ एक और केक की नई डिज़ाइन लेके आई हूँ जो आजकल काफ़ी ज़्यादा फेमस हो रखी है। मैंने फेसबुक, इंस्टा एंड यूट्यूब पे काफ़ी सारी वीडियो में देखी है ये वाली डिज़ाइन, तो मुझे काफ़ी टाइम से मैंने सोच के रखा था कि मैं ये वाला जो डिज़ाइन है ट्राई ज़रूर करूँगी। तो अभी मुझे ऑर्डर मिला था तो मैंने सोचा अभी इसी वाले डिज़ाइन को क्यों ना ट्राई किया जाए। तो मुझे एक साथ दो ऑर्डर मिल गए थे जो मुझे एक एक पाउंड के बनाने थे। आपके साथ भी ऐसा ही होता होगा, मतलब कभी तो ऑर्डर मिलते ही नहीं, पाँच से दस दिन निकल जाते हैं जैसे ही हम नया नया काम शुरू करते हैं। और जब ऑर्डर मिलते हैं तो फिर दो से तीन एक साथ ही मिल जाते हैं एक ही दिन के लिए। तो अभी आज भी मुझे ये दो ऑर्डर एक ही दिन के लिए मिले थे, तो मुझे ये जल्दी जल्दी से रेडी करने थे। तो ये वाला जो डिज़ाइन है वो मैंने पहले से सोच के रखा हुआ था कि कभी ना कभी ट्राई करूँगी। एंड दूसरे वाला जो डॉल केक है वो मैंने उसकी वीडियो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, बट उसका जो डिज़ाइन है वो मुझे सेटिस्फाइड नहीं कर पाया because उसका डिज़ाइन मुझे अच्छा नहीं लगा। बट फिर भी मैंने कोशिश की पूरी जैसा जितना मेरे से हो सका। तो अभी इस डिज़ाइन को मैं बनाऊंगी आपके साथ। तो अभी मैंने कर लिया है अपने केक को क्रम कोट। मैंने डेढ़ कप प्रीमिक्स से इसको रेडी किया है, इसके बेस को कढ़ाई में, एंड मेरा बेस काफ़ी अच्छा बना हुआ था। तो क्रम कोट करने के बाद आपको एक मोटी जैसी लेयर बाहर से क्रीम की लगानी होती है ताकि इसका जो बेस है पूरा अच्छे से छिप सके। आप अगर पतली लेयर रखोगे तो वो जो बेस है आपका वो दिखने लगेगा, वो अच्छा बिल्कुल भी नहीं लगेगा एंड हमारी जो पूरी डेकोरेशन रहती है वो पूरी ख़राब लगती है। तो अभी मैंने वाइट क्रीम में थोड़ा सा ब्लू कलर मिक्स करा था क्योंकि मुझे एक हल्की सी शेड देनी थी ब्लू कलर की। तो मैंने ऊपर ऊपर से उसी को इसमें साथ में ही मतलब बाहर से कवर करते टाइम ही लगा लिया था। तो इसी से मेरी जो लाइट शेड है वो आ जाएगी इजीली, तो मुझे अलग से इसको फिर क्रीम लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो वाइट कलर में मैंने ब्लू कलर को मिक्स कर लिया था एंड इससे कोई भी ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा आपकी केक की डेकोरेशन को। तो अभी हम हमें केक को अच्छे से क्लीन करना है, उसके बाद रख लेंगे फ्रीज़ में दस मिनट के लिए सेट होने के लिए। तो अभी मैंने नोज़ल ले ली है, सबसे छोटे वाली जो स्टार नोज़ल आती है वो वाली, एंड उससे मैंने रफली इस पर सिर्फ ड्रॉ की है लाइन हल्की हल्की सी। अभी मैंने ले ली है रोज़ नोज़ल, नो ट्वेंटी फोर नंबर की ये नोज़ल है। तो जैसे मैंने सर्कल बनाया हुआ है उसके बाहर बाहर से ही हल्का सा इसको प्रेस करते हुए नोक वाली साइड बाहर रखते हुए प्रेस करना है, तो इजीली ये वाला फ्लावर आपका बन जाएगा। तो मुझसे थोड़े ये बड़े साइज़ के बन गए थे। आप जब भी बनाएं तो थोड़ा छोटा साइज़ ही रखें तो देखने में ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो दो फ्लावर मैंने आमने सामने बना लिए। टू फ्लावर में साइड में आमने सामने ही इसी तरह से बनाऊँगी। अभी बना लूँगी मैं लास्ट वाला फ्लावर। तो इसको बनाने के बाद मुझे थोड़ा लगा कि थोड़ी सी कमी तो है, मतलब इतना देखने में उतना अच्छा नहीं लग रहा था। तो मैंने सोचा क्यों ना नीचे की तरफ और फ्लावर बनाया जाए। तो पहले मैंने ब्लैक कलर की क्रीम से उसको बीच से फिल कर लिया एक फ्लावर की तरह, एंड उसके बाद में आगे वाले जो फ्लावर बचते हैं वो वाले बनाऊंगी, because ये थोड़े ऐसा लग रहा था कि जैसे कुछ मिसिंग है। तो मैंने सोचा क्यों ना नीचे की तरफ भी फ्लावर ही बना लूँ, उससे इसकी ग्रेस ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो मैंने नीचे वाली साइड भी इसी तरह से फ्लावर बना लिए, हाफ ऊपर की तरफ एंड हाफ नीचे की तरफ। तो इसके, इसको बनाने के बाद ना इसकी, इसका लुक काफ़ी अच्छा लगा, मुझे काफ़ी अच्छा लगा एंड जिनको मैंने ये केक दिया उनको भी काफ़ी अच्छा लगा। तो अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, अगर नहीं लगा हो तब भी सजेशन ज़रूर दीजिए। एंड इसको भी मैं बीच से कर लूँगी ब्लैक कलर की क्रीम से फिल। आप चॉकलेट गनाश से भी इसको फिल कर सकते हो। एंड अभी मेरे सारे फ्लावर बन के रेडी हो गए हैं। एंड अभी मैं इसका बॉर्डर बनाऊंगी। मैंने जो क्रीम बनाई थी वो मैंने येलो कलर की बनाई थी, बट जो ब्लू कलर मैंने इसमें मिक्स किया था वो थोड़ा सा सारी क्रीम में मिक्स हो गया था। तो आप जब भी क्रीम बनाएं किसी अलग कंटेनर में ही बनाएं ताकि आपकी जो सारी क्रीम है वो मिक्स ना हो। तो इसकी शेड हल्की सी ना ग्रीन आ रही है एंड सामने देखने में तो ये येलो ही लग रहे थे, बट यहाँ कैमरे में ये इसकी शेड ग्रीन लग रही है, आपको ग्रीन दिख रहा होगा बट इसकी जो शेड है वो येलो ही है। एंड इसको मैंने गोल्डन स्प्रिंकल, जो छोटे वाले स्प्रिंकल आते हैं, उसको बीच में रख लिया, तो ये फ्लावर उसके बाद कंप्लीट लगते हैं। एंड अभी मैंने जो लास्ट में इसका बॉर्डर बनाना था उसको छोटे-छोटे ऐसे ही डॉट बना लिए हैं। एंड ये मेरे पास प्लेन नोज़ल है, बिल्कुल आगे से गोल कटी हुई, तो उसी से मैंने इसका बॉर्डर बना लिया। तो बॉर्डर बनने के बाद केक की जो लुक है वो बिल्कुल कंप्लीट लगती है। तो फ्रेंड्स मेरा केक हो गया है रेडी। आप लोगों को मेरा केक कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैंने इस पे हैप्पी बर्थडे का टैग लगा लिया है एंड बीच में लिख लिया है कस्टमर का नेम जो मुझे उन्होंने बोला हुआ था। तो मेरा केक कम्प्लीटली रेडी है, बट मैं एक सजेशन ज़रूर देना चाहूँगी, आप जब भी इस डिज़ाइन को ट्राई करें तो इसकी जो पेटल है वो थोड़ी छोटी बनाएं तो ये ज़्यादा ग्रेसफुल लगेगा। एंड मेरे कस्टमर को ये बहुत अच्छा लगा, आपको भी अच्छा लगा हो और ऐसी ही नई नई वीडियो देखने में इंटरेस्टेड हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें एंड कोई सजेशन हो तो कमेंट ज़रूर करें। Thank you for watching.